ध्यान देने योग्य जरूरी बातें। नंबर एक, लंबे समय तक लगातार टीवी देखने से रीढ़ की हड्डी और गर्दन से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं। नंबर दो, ज़्यादा चाय का सेवन करने से दांतों के एनामिल पर बहुत बुरा असर पड़ता है। नंबर तीन, रोजाना सुबह उठकर कंघी करने से बाल मजबूत होते हैं। नंबर चार, एक चम्मच दालचीनी का उपयोग दिन में किसी भी रूप में सेवन करने से निरोगी रहेंगे। नंबर पाँच, आधे सिर में अगर दर्द हो तो अंगूर के रस का सेवन करें। नंबर छः, रात और दोपहर के भोजन के बाद एक कली लहसुन की खाने से वजन तेजी से कम होने लगता है। नंबर सात, सफ़ेद चने शुगर को कम करने में मदद करते हैं। नंबर आठ, ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं। नंबर नौ, काली मिर्च को पानी के साथ खाएं, बुढ़ापा जल्दी से नहीं आएगा। नंबर दस, सूखा पुदीना शरीर पर मल लेने से शरीर के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नंबर ग्यारह, उबले हुए आलू खाने से हृदय स्वस्थ रहता है। नंबर बारह, सांवले रंग वाले कच्चे दूध का इस्तेमाल करें, रंग साफ हो जाएगा। नंबर तेरह, आंखों के नीचे अगर काले घेरे हैं तो रोजाना कच्चे आलू का रस लगाकर पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दें, घेरे हट जाएंगे। नंबर चौदह, अधिक पानी पीने से गुर्दे खराब नहीं होते। नंबर पंद्रह, गुलाब के फूल की पत्ती चबा लेने से खून की कमी दूर होती है। नंबर सोलह, बाजरे की रोटी दूध के साथ खाने से खून की कमी दूर होती है। नंबर सत्रह, किशमिश खाने से थकावट दूर होती है। नंबर अठारह, अगर भूख ना लग रही हो तो अनार दाने पर काली मिर्च और नमक छिड़क कर खाएं। नंबर उन्नीस, सूखी धनिया के तीन चार दाने चबाने से उल्टी नहीं आती। नंबर बीस, हरी धनिया के पत्ते चबा लेने से उल्टी आनी बंद हो जाती है। नंबर इक्कीस, आंखों की रोशनी तेज करने के लिए सौंफ का ज़्यादा इस्तेमाल करें। नंबर बाईस, खीरा खाने से दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। नंबर तेईस, पतले होने के लिए दही, लौकी, करेला, सलाद, शहद, गर्म पानी का नियमित सेवन करें, वजन तेजी से कम हो जाएगा। नंबर चौबीस, प्याज का अचार बनाकर घर में जरूर रखें, इसके सेवन से खून की कमी दूर हो जाती है। नंबर पच्चीस, अमरूद खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हैजा होने का खतरा बढ़ जाता है। नंबर छब्बीस, गर्म दूध में केसर मिलाकर पीने से सीने की बलगम दूर हो जाती है। नंबर सत्ताईस, गर्म दूध में हल्दी मिलाकर रात को सोने से पहले पिएं, जुकाम से राहत मिलती है। नंबर अट्ठाईस, नींबू के रस को खुजली वाली जगह लगाने से आराम मिलता है। नंबर उनतीस, चुकंदर का जूस पीने से शरीर में ताजगी आती है और खून की कमी भी दूर हो जाती है। नंबर तीस, अदरक वाली चाय पीने से पाचन सुधरता है और सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। नंबर इकतीस, तुलसी की पत्तियों का काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है और कफ दूर होने में भी मदद मिलती है। नंबर बत्तीस, नमक और सरसों का तेल मिलाकर दांतों की मालिश करें, दांत स्वस्थ रहेंगे। नंबर तैंतीस, अजवाइन का पानी सुबह खाली पेट पिएं, पाचन सुधर जाएगा। नंबर चौंतीस, काले अंगूर खाने से आपका रंग साफ होगा और चेहरे पर चमक आएगी।
नंबर पैंतीस, सूखे धनिए का चूर्ण बनाकर खाने से खांसी में आराम मिलता है। नंबर छत्तीस, हींग को पानी में घोलकर पीने से पेट दर्द में राहत मिलती है। नंबर सैंतीस, हींग ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में मदद करता है। नंबर अड़तीस, खाना खाने के तुरंत बाद नहाना शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। नंबर उनतालीस, हृदय रोगियों के लिए अर्जुन की छाल को पकाकर पीने से फायदा मिलता है। नंबर चालीस, सफ़ेद प्याज को बालों में लगाने से बाल झड़ना बंद हो जाते हैं और बाल लंबे होते हैं। नंबर इकतालीस, शुगर के मरीज के लिए जामुन खाना रामबाण उपाय है। नंबर बयालीस, सलाद को भोजन करने के आधा घंटे पहले खाएं। नंबर तैंतालीस, सुबह के समय मेडिटेशन और व्यायाम करें। नंबर चौवालीस, अंगूठे पर तेल की मालिश करने से आंखों की रोशनी तेज हो जाती है। नंबर पैंतालीस, त्वचा के जलने पर केले को मैश करके जले हुए स्थान पर लगाएं, इससे ठंडक मिलेगी। नंबर छियालीस, खजूर के साथ बड़ी इलायची खाने से बूढ़ी औरत भी जवान हो जाती है। नंबर सैंतालीस, अगर आपको हमेशा बदलते मौसम में खांसी हो जाती है तो दो तीन ग्राम हल्दी को एक चम्मच शहद के साथ दिन में दो बार चाटें, खांसी रुक जाएगी। नंबर अड़तालीस, डार्क चॉकलेट खाने से गले की खराश खत्म हो जाती है। नंबर उनचास, चेहरे से मेकअप उतारने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल करें। नंबर पचास, यदि कान में कीड़ा चला जाए तो कान में सरसों का तेल डाल दें, कीड़ा बाहर आ जाएगा।